एक बार की बात है, कालिया शहर में एक पुरानी बस खरीदता है, बस की हालत कुछ ज्यादा ठीक नहीं होती, जगा जगा से बस का पेंट भी उखडा हुआ होता है, फिर वह शेरू को हेलपर के तौर पर नौकरी पर रख लेता है, पहले दिन कालिया बस चला कर बस डीपो प पहुँशता है, जहां पहले से कुछ बसे खड़ी होती है, वो भी अपनी बस को वहां लगा देता है, लेकिन उसकी बस की हालत कुछ ठीक नहीं होती, उसकी बस पुरानी होने की वज़ह से ज्यादा सवारियां उसकी बस में कोई दिल्चस्पी नहीं लेती और दूसरी बस में चड़ जाती है, उस दिन कालिया की बस में सिर्फ 5 सवारियां ही चड़ती है, अरे उस्ताद, अगर इन 5 सवारियों को मनाली लेकर गए, तो पन्ले से डीजल के पैसे लगाने होंगे, इतनी कम सवारियों में वोई फायदा नहीं होने वाला, तुम सही कहते हो, इन सब क पिर शेरु सभी सबार्यों को बस से नीचे उतारने लगता है इस तरह अगले दिन भी उसकी बस में सिर्फ चार सबार्यां ही बैखती है वह उने भी उतार देता है फिर अगले दिन शेरू एक गाउं की सुन्दर लड़की को अपने साथ ले आता है और उसे बस कंड़क्टर बना देता है आओ आओ दिली टु मनाली जल्दी जल्दी आओ पहले आओ और पहले खिड़की की सेट पाओ इतनी सुन्दर कंड़क्टर को देख कर सब सवारियां दूसरी बस से उतर कर कालिया की बस की ओर आ जाती है अब उसकी बस पूरी तरह से भर जाती है अरे वाँ वाँ शेरू तेरी धरकीब तो काम कर गई भाई आज तो मजा ही आ गया अजी सुनिये आपके बगल वाली सीट की टिकत कितने की है जी जी आप यहां नहीं बैठ सकते ये सीट रिजर्व है यहां सिर्फ कंड़क्टर ही बैठ सकता है अरे हट पीछे अरे सुनो मुझे ज़्यादा पैसे ले लो और मुझे यहां अपने साथ बैठने दो न है अरे वाँ बुड़े बाबा चलो चलो चिपचाप पीछे जाकर बैठो यहां कोई नहीं बैठेगा फिर सब सबारियां बैठ जाती है और बस मनाली के लिए निकल जाती है सब लोग बार बार सुमन को ही देखते रहते हैं उसी बस में तीन बदमाज भी होते हैं अरे रानी सराया हमारे साथ आकर बैठ जाओ वहां अकेले अकेले बोर हो गई होगी सुमन उनकी बातों को नजर अंदाज कर देती है लेकिन वे बदमाज सुमन को लगातार तंग करते रहते हैं फिर ये सब देख कर शिरू वहां आता है अरे भाई सहाब आपको क्या तकलीफ है कब से उस बेचाईरी को परेशान किये जा रहे हो फिर वे सब बदमाज हसने लगते हैं और सुमन को परेशान करते रहते हैं अरे भाईयो क्या तुम देख नहीं नहीं ये बदमाज मिलकर एक लड़की को तंग कर रहे है क्या आप मेंसे कोई इन्हें कुछ नहीं बोलेगा एरो मत हम सब मिलकर इनका मुकाबला कर सकते हैं एई लगता है तु ऐसे नहीं मानेगा अब एक शब्ध भी और बोले तो तुझे बस से नीचे फेख दूगा फिर शेरू कालिया के पास जाता है पिछे बस में कुछ बदमाश सुमन को परेशान कर रहे हैं हमें कुछ करना होगा हाँ तुम ठीक कहते हो तुम नजर जमाई रखो जैसे ही कोई पुलिस का नाका दिखेगा मैं बस रोक दूँगा फिर रात होने पर ललन सुमन का हाथ पकड़ लेता है ए छोड़ मुझे छोड़ तेरी इतनी हिम्मत छोड़ मुझे फिर कीचा तानी में सुमन का संतुलन बिगड़ जाता है और वो बस से नीचे गिर जाती है ये देखकर वह बदमाज घबरा जाते हैं फिर एक आदमी इस घटना की जानकारी देने के लिए कालिया के पास जाता है अरे भाई साहब बस रोको अनर्थ हो गया वो कंड़क्तर लड़की बस से नीचे गिर गई ये सुनते ही कालिया बस रोक देता है फिर कुछ लोग पीछे की ओड़ दोड़ते दोड़ते वे लोग उस जगह पर पहुँचते हैं जहां सुमन गिरी थी लेकिन वहां उन्हें सुमन की कोई लाश नहीं मिलते इधर उधर ढूड़ने पर भी उसका कोई पता नहीं चलता अरे भाई ये सारा जंगल का रास्ता है मुझे लगता है कोई जंगली जानवर उसे ले गया है हमें यहां और नहीं रुकना चाहिए तेरे में हम सुमन को नहीं ढून पाएंगे चलो चलती बस की ओर चलो कहीं कोई जंगली जानवर ना आ जाए फिर वे सब लोग डर और अंधेरे की वज़े से वापस बस की ओर चल देते हैं और बस में आ जाते हैं पिर इतना बोल कर कालिया गुस्ते में तेजी से बस चलाने लगता है फिर कुछ दूर जानी पर अचानक बस रुक जाती है क्योंकि बस के सामने सडक पर एक पेड़ ग गिरा हुआ होता है तबी अजीब अजीब सी आवाजे आने लगती हैं सब लोग डर जाते हैं अरे मर गई रे ये ये कौन कुर रा रहा है भाई लगता है पास में ही जंगली जानवर है अरे उस्ताद बस क्यों रोक दी यहां तो बहुत खतरा है अरे भाई बस के आगे एक पेड़ गिरा हुआ है मैं आगे बस नहीं चला सकता तभी किसी के बहुत तेज चीखने की आवाज आती है तभी ऐसा लगता है जैसे कोई बस की छट पर चल रहा हो सब सवारियां बस की छट की ओर देखने लगती है सब की हालत खराब हो जाती है अरे ललन भाई ये बस की छट पर कौन चल रहा है भाई मुझे तो बहुत डरावने डरावने खयाल आ रहे हैं इन्हें सुमन की लाज भी नहीं मिली कहीं वो लोटके तो नहीं आ गई अरे नास मिठे ये कैसी कैसी बाते बो रहा है शुब शुब बोल अगर वो वापस आ चोड़ेगी तभी खिर्थी में से एक हाथ अंदर आता है और विजय की गर्दन पकड़ लेता है और उसे अपने साथ बाहर खूच लेता है अरे अरे मर गई ने ये तो किसी चुडैल का हाथ था भाई आई मम्मी बचा लो बचा लो चुमन चुडैल बनकर वापस आ गई अब क्या होगा तभी उन्हें एक चुडैल बस के पीछे वाले शीशे से दिखाई देती है उसे देख कर सब की हालत खराब हुचाती है अरे ललन भाई विजय तो गया अब अगला नमबर हमारा ही है ये हमारे लिए ही आई है तभी खिर्की में से एक हाथ अंदर आता है को ये बस से बाहर खीच लेती है अरे भाईयों ये चुडैल इन तीनों के लिए ही यहां आई है इधिक की वज़े से उमन बस से नीचे गिरी थी उसने दो को तो मार दिया है अब ये अकेला ललन ही बचा है चलो हम सब मिलकर इसे बस से नीचे भेग देते है जिस से उसकेल का बदला पूरा हो जाएगा और वो यहां से चली जाएगी अरे नहीं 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 भाईयों ये कैसी बातें कर रहे हो मेरे साथ ऐसा मत करो शिरु भाई मुझे बचा लो तुम तो समन को जानते थे ना उसे बोलो कि मुझे माफ कर दे मैं हाथ जोड़कर उससे माफ ये मानता हूँ तुम मिशी के लायक हो मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकता तब ही वह चुड़ैल जोड़ जोड़ से गुड़ाने लगती है फिर चुड़ैल ललन को भी बस से बाहर खीच लेती है और बस की छट पर ले जाती है अरे सुमन मुझे माफ कर दो मेरे से गल्टी हो गई ओज के बाद मैं किसी लड़के के साथ बत्तमेजी नहीं करूँगा उससे छोड़ दो फिर वा चुड़ैल ललन का सेर उसके धर से अलब कर देती है और जोड़ जोड़ से चीखने लगती है उसकी चीखें सुनकर बस में बैठा हर शक्स कांप उठता है फिर उसे मारने के बाद वो खिड़की से छांक कर अपने अगले शिकार की तलाश करने लगती है देखो सुमन हम सब से बहुत बड़ी गलती हो गई हम सब तुप रहे किसी ने भी तुम्हारे लिए आवाज नहीं उठाई हम सब तुमसे हाथ जोड़कर माफी मांगते हैं हमें माफ कर दो उस बस में कुछ बच्चे भी होते हैं उन्हें देख कर वह शांत हो जाती है ठीक है मेरा बदला पूरा हो गया मेरी लाश तुम्हें पीछे जाड़ियों में पड़ी होई मिलेगी उसका अंतिम संसकार कर देना फिर शेरू और कालिया मिलकर उसकी लाश का अंतिम संसकार कर तोड़ बनौ LAN